हेलो फ्रेंड्स, तो आपका मोस्ट welcome है आपके अपने इस online learning platform Let's Study India में। जैसा कि आप लोगों को अभी तक ग्रेडियंट पे क्वेश्चंस, ग्रेडियंट्स के लेक्चर प्रोवाइड किए जा चुके हैं, तो आज हम बात करेंगे basically divergence and curl. Divergence और curl को हम लोग एक एक साथ लेके चलेंगे, जिससे कि क्या होगा कि आप लोग को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा कि divergence क्या है, curl क्या है, दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या है, वो सारी चीजें आपके सामने स्पष्ट रूप से आएंगी। तो इस लेक्चर में बेसिकली हम लोग बात करेंगे divergence and curl को साथ ही साथ देखेंगे, साथ में हम लोग divergence और curl निकालना भी सीखेंगे कि किसी वेक्टर पॉइंट फंक्शन का कैसे divergence देखते हैं, कैसे curl निकालते हैं। तो इन समस्त चीजों पे चर्चा करेंगे। और ग्रेडियंट का जो लेक्चर अभी तक बच्चे न देखे हो, पहले ग्रेडियंट को देख लें, उनके क्वेश्चंस को लगा लें, उसके तत्पश्चात ही divergence पे आए, तभी आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आना समझ में आने वाला है और curl अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। तो चलिए लेक्चर शुरू करने से पहले कुछ पंक्तियां जो आपके समक्ष हम लोग पेश करेंगे कि वृक्ष कबहु नहीं फल भके, नदी न संचय नीर, परमारथ के कारण साधुन धरा शरीर। वृक्ष कभी अपना फल स्वयं नहीं खाता और नदी न अपने जल का संचय स्वयं नहीं करती है। इसी प्रकार से जो इस संसार में मनुष्य है उसको परोपकारी बनना चाहिए, दूसरे का हित अधिक से अधिक करना चाहिए। तो इसी प्रकार से आप लोग भी क्या करें कि वीडियो का अधिक से अधिक अपने मित्रों के साथ शेयर करें, जिससे कि आप लोग भी परोपकारी बन सके। अपना ही स्वार्थ नहीं सिद्ध करना चाहिए, बल्कि सबके पास पहुंचाना चाहिए। तो चलिए ज्यादा भाषणबाजी न करते हुए हम लोग शुरू करते हैं अपने इस टॉपिक को। तो क्या है divergence, क्या होता है divergence और curl की बात करते हैं हम लोग। divergence और curl की बात करेंगे आज हम लोग, ठीक है। divergence और curl की बात करेंगे, divergence and curl. Divergence क्या होता है और curl क्या होता है, इन सभी चीजों पे आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि what do you mean by divergence, divergence है क्या। तो पहले हम लोग बात करेंगे divergence पे, उसके तत्पश्चात आएंगे हम लोग curl पे। तो चलिए समझते हैं पहले divergence क्या है।
इसका हम जहां तक उम्मीद है कि दो लेक्चर लेंगे। एक में आपको divergence curl जो आप बताया जा रहा है, इसमें divergence curl के विषय में बताया जाएगा, फिर कैसे निकालते हैं। एक हम लोग लेंगे इसकी प्रॉपर्टीज पे, divergence और curl की प्रॉपर्टीज पे, और उनपे कुछ क्वेश्चंस कैसे बनते हैं एग्जाम में जो आपके आते हैं और जिसके आने के पूरे पूरे चांस हर साल से रहे हैं और इस साल भी रहेंगे, तो उनकी चर्चाएं करेंगे हम लोग। तो divergence क्या होता है, ग्रेडियंट आप लोग पढ़े थे कि del f, where f is a scalar point function, then del f is called gradient of that scalar point function. अब यहां पे क्या बात होती है divergence में, अब यहां पे जो फंक्शन होता है वो दोनों divergence और curl में जो हम लोग फंक्शन लेते हैं वहां पे स्केलर पॉइंट फंक्शन लेते हैं, लेकिन यहां पे क्या लेते हैं, divergence और curl दोनों में हम लोग वेक्टर पॉइंट फंक्शन लेते हैं। अब वेक्टर पॉइंट फंक्शन का मतलब कि एफ यहां पे वेक्टर की तरह बिहेव करेगा और point x y z R से लिए जाएंगे। तो मैं बताता हूं क्या होता है divergence, कि एक वेक्टर पॉइंट फंक्शन मान ले ले लिया आपने we x Y Z, यहां पे v क्या है, वेक्टर पॉइंट फंक्शन है v x y z. Let us consider a function v x y z is a vector point function, then divergence of v is defined as. तब divergence ऑफ v को किस तरीके से डिफाइन करते हैं, अब देखिए आपको पता है कि डेल ऑपरेटर क्या होता है भैया, डेल ऑपरेटर एक वेक्टर क्वांटिटी होती है और क्या होता है, डेबा बाई डेबा x i, डेबा बाई डेबा x i plus डेबा by डेबा y of j plus डेबा by डेबा z k. This is a vector differential operator del. अब देखिए क्या है, ये वेक्टर क्वांटिटी है और मैं इस we x Y Z को क्या कह रहा हूं, वेक्टर पॉइंट फंक्शन। पहले लिखिए आप लोग, this is your vector point function. इसका मतलब वेक्टर पॉइंट फंक्शन है। वेक्टर पॉइंट फंक्शन मैंने पढ़ाया है, पहले वेक्टर पॉइंट फंक्शन आप लोग जानिए कि वेक्टर पॉइंट फंक्शन क्या है, कि इसमें वेक्टर फंक्शन तो होगा ही होगा, साथ में कुछ पॉइंट भी रहते हैं, और वो पॉइंट कहां से लिए जाते हैं, आर से लिए जाते हैं। मैंने बताया था x y z belongs to R, real number से लिए जाते हैं वो सब। अब देखिए यह वेक्टर पॉइंट फंक्शन है, माने इसके अंदर वेक्टर होने के गुण है, वो वेक्टर तो है ही है, उसके साथ कुछ पॉइंट आए हैं जो कि आर से आए हैं, तो ये वेक्टर है। इसका मतलब भी क्या है, यहां पे डेल भी एक वेक्टर है और भी भी एक वेक्टर है, v is also a vector.
क्योंकि मैंने बोला भी है कि ये वेक्टर पॉइंट फंक्शन है। अब देखिए तो हम divergence किस तरीके से डिफाइन करते हैं कि divergence ऑफ we, इसको लिखते हैं डेल डॉट we, मतलब दो वेक्टरों का स्केलर प्रोडक्ट ही यहां पे होता है। और वो वेक्टर कौन कौन से होते हैं, एक होता है डेल और एक होता है भी। मतलब जब डेल और भी के बीच में डॉट प्रोडक्ट लग जाए, अर्थात भी को अगर वेक्टर पॉइंट फंक्शन कहा जाए और डेल स्वयं में एक वेक्टर होता ही होता है, तब अगर डेल डॉट फाई की बात की जाए, डेल डॉट we की बात की जाए, अगर फाई कहता कि फाई एक वेक्टर पॉइंट फंक्शन है तो फाई लिखते, लेकिन यहाँ पे भी हमने कहा है तो डेल डॉट we की अगर बात करेंगे तो यह कहलाता है divergence. और किस तरीके से होता है यह देखिए अब जरा सा। तो डेल क्या है, डेबा बाई डेबा x I plus डेबा बाई डेबा Y J plus डेबा बाई डेबा Z K dot vector V, ये डॉट है भैया, डॉट वेक्टर भी। अब भी क्या होगा, डॉट है तो भी के अंदर भी आई जे के के कंपोनेंट होंगे, वेक्टर है तो उसके अंदर भी आई जे के के कंपोनेंट होंगे। अब आप जान रहे हैं कि दो सेम वेक्टरों का डॉट प्रोडक्ट क्या होता है, वन। तो यहां पे क्या है, अगर आई है इसका तो इसके वाले का आई इसमें जाके भिड़ा के हम लोग वन कर लेंगे, इसका जे उसके जे से ला के वन कर लेंगे और उसका के इसके के में आके के के डॉट के वन हो जाएगा। तो this is your divergence. इस डेल we को क्या कहेंगे, डेल डॉट we को डेल we मत कहिएगा, डेल we कहेंगे तो मामला गड़बड़ाएगा, तब ग्रेडियंट का अप्रोच आने लगेगा। तो यहां पे डेल डॉट we इसी को बोलते हैं, जैसे वहां पे ग्रेड फाई लिखते थे तो इसे यहां पे क्या लिखेंगे, divergence V, div V, D I V लिख दिए, div V. This is your divergence. अब देखिए मैं कुछ बताता हूं, यहां पे ग्रेडियंट से मिलने वाली क्वांटिटी क्या होती थी, एक वेक्टर होती थी। अब divergence से मिलने वाली क्वांटिटी क्या है, अब देखिए भी क्या है, वेक्टर है, और दो वेक्टरों का डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो डॉट प्रोडक्ट करने पे हमेशा एक स्केलर क्वांटिटी ही आती है। तो डॉट प्रोडक्ट माने इसका आई I one हो जाएगा, जे जे वन हो जाएगा, के के वन हो जाएगा। तो ये जो क्वांटिटी है वो डायरेक्शन लेस हो जाएगी। डायरेक्शन वाला जो टर्म आई जे के रहता है वो तो उसमें से निकल गया, तो बचा क्या, केवल मैग्नीट्यूड बचा। और केवल मैग्नीट्यूड से अगर कोई क्वांटिटी फुलफिल होती है तो वो क्या कहलाती है, स्केलर कहलाती है। तो इसका मतलब जब डॉट प्रोडक्ट यहाँ पे होता है इनके और इनके बीच, तो जो क्वांटिटी निकल के आती है divergence जिसको कहते हैं आप लोग, जो divergence आता है वो एक क्या क्वांटिटी होती है, स्केलर, स्केलर क्वांटिटी।
मुझे डाउनलोड करना पड़ेगा।
समझ आई बात? तो हमने लेके क्या चला, वेक्टर लेके चले और पा क्या गए उस पे divergence अप्लाई करने के बाद डेल डॉट we करने पे हमको मिल क्या रहा है, वह मिल रहा है एक स्केलर। तो ये रहा डेल डॉट we. जब डेल डॉट we कहेंगे डॉट प्रोडक्ट, इसका शॉर्टकट तरीका याद रख लो, डी माने डॉट, डी माने divergence, तो डॉट लग गया तो divergence किसके किसके बीच डॉट लगाते हैं, जो हमारा वेक्टर पॉइंट फंक्शन है और जो हमारा operator vector differential operator del है, del dot V is called divergence of V, ये है। और यहां से क्वांटिटी कैसी मिलती है, स्केलर क्वांटिटी। कभी कभी कंपटीशन में पूछ लेता है वेक्टर कैलकुलस, अभी तुम जाओगे कभी सीयूईटी पीजी दोगे तुम्हें पूछ लेगा कभी कभी, ठीक है। अच्छा है, अब divergence हो गया, divergence का प्रवचन हमने बक दिया। अब थोड़ा सा एक थियरम हो जाए इस पे। थियरम क्या कहता है हमारा, पहले divergence का थ्योरम कहने से पहले हम थोड़ा सा curl भी बता देते हैं यहीं पे, पहले curl देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग थ्योरम देखेंगे, दोनों का थ्योरम क्या है, किस तरीके से इन लोगों को कंपो अभी हम लोग जो यहाँ पे भी लिखे हैं ना, अब भी थ्योरम में क्या आएगा कि भी का कुछ कंपोनेंट ले लेंगे, रहेगा तो वेक्टर पॉइंट फंक्शन है, लेकिन कंपोनेंट का मतलब आई जे के के अलांग ले लेंगे। तब उसके बाद देखते हैं कि वो किस तरीके से इनके साथ ऑपरेट करता है, किस तरीके से इसका बिहेवियर होता है। अब हम लोग बात करते हैं, थोड़ा सा curl पे बात कर लेते हैं, तब आपका एक ओवरव्यू बन जाएगा divergence और curl के बीच कि divergence और curl में क्या बेसिक डिफरेंस है और क्या इससे रिजल्ट आता है। तो चलिए curl जरा सा यहां से है जगह, तो यहाँ पे दिखाएंगे तो ज्यादा समझ आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सामने चीजें divergence की भी लगी हुई है, तो आप कंक्लूजन निकाल लेंगे यहाँ से। Curl भैया, ये curl भैया क्या कहते हैं, अब हमने वेक्टर पॉइंट फंक्शन इसमें भी लिया और इसमें भी लेंगे वेक्टर पॉइंट फंक्शन ही, तो आप कहेंगे सर तब डिफरेंस क्या हुआ है। अभी हम लोग थोड़ा सा ही तो आगे बढ़े, अभी दिखाते हैं। अब इसमें भी लिया तो मान लो इसमें एफ ले लेंगे, लेकिन रहेगा वो वेक्टर पॉइंट फंक्शन इन्हीं के जाति का रहेगा वो, तो हम लेंगे एफ, जो क्या है एफ एक्स वाई जेड क्या है, एक वेक्टर पॉइंट फंक्शन है, vector vector point function, vector point function है भैया एफ। अब इस पे भी ऑपरेशन होगा डेल के साथ ही, डेल ही ऑपरेट करेगा इनके साथ, एफ के साथ। अब किस तरीके से ऑपरेट करेगा, तो डेल भी वेक्टर एफ भी वेक्टर, डेल तो आप देख रहे हैं वेक्टर है ही, और एफ क्या होता है वो भी एक वेक्टर पॉइंट फंक्शन है, तो वो भी एक वेक्टर है ही।
अब यहां पे जो डेल डॉट भी हम लोग लिखते थे वो divergence के केस में लिखते थे। अब हम लोग डॉट प्रोडक्ट देखे हैं इन दोनों वेक्टरों के बीच का, लेकिन हम लोग वेक्टरों के बीच का क्रॉस प्रोडक्ट नहीं देखे हैं। तो जब भी वेक्टर पॉइंट फंक्शन एफ और डेल के बीच क्रॉस की बात होगी तुरंत हम आएंगे curl पे। तो अब हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पे इसका डिफिनीशन क्या देने वाले हैं कि let us consider a vector point function f x y z and curl of this f is defined as, किस तरीके से डिफाइन होता है देखिए, del cross f, del cross f को हम लोग कहते क्या है, यह होता है आपका curl एफ, इसको curl एफ कहते हैं। Curl F is equal to del cross F. और डेल आपका होता क्या भैया, डेल होता है आपका डेबा बाई डेबा एक्स आई, डेबा बाई डेबा वाई जे प्लस डेबा बाई डेबा जेड के, और क्रॉस, क्रॉस क्या, ये एफ जो आपका वेक्टर पॉइंट फंक्शन है, ठीक है। अब क्रॉस निकालने के लिए हम लोग क्या करते थे, डिटर्मिनेंट मेथड का यूज करते थे, तो वही काम यहां भी करेंगे। डिटर्मिनेंट की हेल्प से हम लोग curl निकालेंगे, अर्थात क्रॉस प्रोडक्ट निकालेंगे। तब देखिए अब डिफरेंस समझ में आया कि ये भी वेक्टर पे अप्लाई होता है, ये भी वेक्टर पे अप्लाई होता है, लेकिन यह डेल डॉट भी होता है और ये डेल क्रॉस एफ होता है, अर्थात उसमें क्रॉस प्रोडक्ट होता है और इसमें डॉट प्रोडक्ट होता है। और दूसरी चीज, एक और चीज क्या आती है भैया, देखिए स्केलर प्रोडक्ट का मतलब डॉट प्रोडक्ट, और डॉट प्रोडक्ट से जो क्वांटिटी निकल के आती है वो स्केलर होती है। लेकिन क्रॉस प्रोडक्ट का मतलब वेक्टर प्रोडक्ट। वेक्टर प्रोडक्ट क्यों कहते हैं, क्योंकि उसके जो क्रॉस प्रोडक्ट के तत्पश्चात जो क्वांटिटी आती है वो भी एक वेक्टर ही आता है। तो यहाँ पे इसका जब भी प्रोडक्ट करेंगे भैया, एफ है वो वेक्टर है, इसका मतलब वो भी अपने आई जे के के कंपोनेंट के फॉर्म में रहेगा, और जब उसका क्रॉस लेंगे आप इसके साथ तो भी एक वेक्टर क्वांटिटी ही आएगी। और वेक्टर क्वांटिटी आएगी क्यों, क्योंकि उसमें आई जे के के कंपोनेंट रहते ही रहते हैं। आप लोग करके देखे हुए हैं, आप डिटर्मिनेंट सॉल्व किए होंगे किसी भी दो वेक्टरों का अगर क्रॉस प्रोडक्ट तो उसमें आई जे के रहता ही है, तो वहां से एक प्रोडक्ट करने पे एक वेक्टर क्वांटिटी मिलती, तो ये क्या मिलता है, एक वेक्टर क्वांटिटी। अच्छा, और एक नया नाटक, नया नाटक क्या है कि देखिए जब curl निकालते हैं मतलब क्रॉस प्रोडक्ट निकालते हैं तो देखते हैं कि इस तरीके से होता है ना, ये जैसे साइक्लिक ऑर्डर देखिए, आई जे और ये के, आई जे करते, आई क्रॉस जे करते हैं तो ये शिफ्ट होता है के पे, जे क्रॉस के करते हैं तो शिफ्ट होता है आई पे, मतलब ऐसे साइक्लिक आर्डर में चलते हैं तो ये पॉजिटिव रोटेशन होता है। अगर एंटी साइक्लिक हो जाते हैं क्या होगा, एंटी साइक्लिक हो जाएंगे तो इस तरीके से घूमेंगे तो ये निगेटिव, मतलब के क्रॉस आई करने पे माइनस जे आता है। तो देखते हैं जब दो वेक्टरों का हम लोग क्रॉस प्रोडक्ट लेते हैं तो वो तीसरे पे शिफ्ट होता है। जैसे आई क्रॉस जे लेते हैं तो के पे शिफ्ट होता है, के क्रॉस आई लेते हैं तो वो क्या होता है, माइनस जे पे शिफ्ट, जे पे शिफ्ट होता है। अब देखिए I cross J, J cross K, K cross I लेते हैं तो जे पे शिफ्ट होता है। लेकिन अगर यही डायरेक्शन इसका घूम जाए थोड़ा सा, इस तरीके से लगे घूमने, इस तरीके से होने का मतलब क्या, जैसे यहां पे देखिए, यहां पे मतलब ये कि ये आई है, थोड़ा सा और क्लियर बता रहे हैं आपको, जे है और ये के है। तो घड़ी कैसे घूमती है भैया, घड़ी ऐसे घूमती है ना, इस तरीके से ऐसे घूमते हुए जाती है ऐसे। तो इसका क्या है, साइक्लिक आर्डर में क्लॉकवाइज रोटेशन है इसका। अगर ये ऐसे ना घूम करके उल्टा घूमे, माने इधर से ऐसे चले, ऐसे ऐसे चले, तो ये क्या होगा, जैसे ऐसे जब चलता है क्लॉकवाइज रोटेशन में, जैसे क्लॉकवाइज का मतलब घड़ी की तरह, तो आई से जे, आई क्रॉस जे करते हैं तो के पे शिफ्ट होता है, के क्रॉस आई करते हैं तो जे जे पे ही शिफ्ट होता है। अब क्या होता है, आई क्रॉस जे करते हैं तो के पे, के क्रॉस आई करते हैं तो जे पे। लेकिन अगर यही उल्टा घूमने लगे, मतलब जे से आई की तरफ चले, तो जे क्रॉस आई करेंगे तो ये क्या होगा, माइनस के पे शिफ्ट हो जाता है। तो देखते हैं कि क्रॉस प्रोडक्ट या वेक्टर प्रोडक्ट में जब हम लोग प्रोडक्ट करते हैं दो वेक्टरों का, तो किसी तीसरे पे वो शिफ्ट होता है, अर्थात उसका रोटेशन होता है। तो इसी curl को हम लोग एक नाम और देते हैं रोटेशन। इसको रोटेशन ऑफ एफ भी कहा जाता है, बहुत जगह रोटेशन भी कहा जाता है। तो इसमें कंफ्यूजन है, कभी कभी एग्जाम में अगर पूछ दिया कि अगर एफ या वेक्टर पॉइंट फंक्शन है तो इसका रोटेशन एफ निकालो, अब बच्चे गड़बड़ा जाएंगे। हम लोग तो divergence, curl, ग्रेडियंट, ओरिएंट तो पढ़े हैं, ये रोटेशन क्या होता है? तो रोटेशन कुछ नहीं, यही curl होता है। और कहां से होता है ये आपको मैंने बताया पूरा, ठीक है। अब देखिए, अब थोड़ा सा और कुछ चीजें हम लोग जानेंगे। क्या जानेंगे? जानेंगे क्या आप कि क्या कैसी क्या नाटक होता है। देखिए भैया, अगर divergence एक तरफ है, एक तरफ हम लोग बात कर रहे हैं curl की, हम इसलिए इन दोनों को पैरेलल लेके चल रहे हैं कि चीजें आपको काफी समझ में आए। एक तरफ है curl एक तरफ है divergence, एक तरफ है curl, ठीक है। तो जब divergence जब divergence किसी वेक्टर फंक्शन का, पॉइंट फंक्शन का क्या हो जाए, जीरो, मतलब यहां पे मान लो अब divergence आप v की बात करें, अगर यह जीरो हो जाए, divergence अगर किसी वेक्टर पॉइंट फंक्शन का अगर जीरो हो जा रहा है तो हम लोग उसको कहते क्या है कि वो सोलेनॉइडल है। हम लोग उसको क्या कहेंगे कि वह जो है सोलेनॉइडल है। अगर divergence जीरो हो जाता है किसी का तो सोलेनॉइडल कहलाता है। लेकिन अगर curl जब जीरो हो जाए तब वो क्या कहलाएगा? मान लो curl एफ अगर जीरो हो गया, curl एफ अगर जीरो हो गया तो curl एफ की प्रवृत्ति क्या थी भैया? रोटेट करने की। और curl एफ जीरो होने का मतलब कि वो रोटेशन कर ही नहीं रहा है, तो कर रोटेशन नहीं कर रहा है इसका मतलब क्या है, वो इररोटेशनल फॉर्म में है, इररोटेशन, तो उसको क्या कहते हैं, इररोटेशनल। जब curl एफ जीरो हो जाता है तब एफ को क्या कहते हैं, इररोटेशनल, इररोटेशनल। divergence जीरो है तो सोलेनॉइडल वेक्टर होता है, और curl अगर जीरो है तो इररोटेशनल होता है। तो इस पे क्वेश्चन आते हैं कि अगर कोई अननोन दे देगा, ए बी सी कुछ भी दे देगा, कह देगा ये वेक्टर पॉइंट फंक्शन के एक्सप्रेशन में वो आपका दे देगा कि अगर ये वेक्टर पॉइंट फंक्शन इसके divergence की वैल्यू जीरो है तो फाइंड आउट करिए कि ए के किस ए के किस वैल्यू के लिए ये ऐसा है या ए के किस वैल्यू के लिए इसका curl जीरो है। तो इस तरीके का क्वेश्चन आता है। तो आप जानते हैं कि अगर वो सोलेनॉइडल है तो उसका curl divergence जीरो है, अगर इररोटेशनल है तो उसका curl जीरो है, और वो कंडीशन लगा के वहां से एक्सप्रेशन सॉल्व करके आप निकाल सकते हैं इजीली, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब देखिए थोड़ा सा थ्योरम क्या कहता है, थ्योरम पे ध्यान देंगे हम लोग। थ्योरम क्या कहता है आपका, पहले divergence का थ्योरम है कि let us consider let us consider, क्या आप ऐसा मान के तो चल नहीं रहे हैं क्योंकि वो दिया है थ्योरम में क्या आता है। अब vector point function v x y z is defined as इस तरीके से दिया हुआ है। कैसे दिया हुआ है, V one I plus V two J plus V three K। यहाँ पे आप मन करे यहाँ पे वेक्टर न लगाइए क्योंकि मैग्नीट्यूड के लिए है, वेक्टर तो आपने यहाँ पे लिया ही है, ठीक है। V one V two V three, लेकिन ये वेक्टर है क्योंकि इसमें आई जे के तीनों का जो है कंपोनेंट है उसके अलांग। अब देखिए तो इनका जब भी आप divergence की बात करेंगे then diver then prove that divergence then divergence of V, divergence of V की जब बात करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, डेवा we by डेवा x plus डेवा we to by डेवा Y तब डेवा we three by डेवा Z, ये हो जाएगा। तो हमको देखना है कि क्या यही थ्योरम है कि इस तरीके का अगर कंपोनेंट फॉर्म है तो उसका divergence निकालेंगे तो हमको इस तरीके का मिलता है। तो कैसे निकालेंगे भैया इनका divergence, तो देखिए इसका प्रूफ करेंगे हम लोग। अपने को v क्या दिया है, v दिया है आपका V one I plus V two J plus V three K, ठीक है। अब हमको divergence v की बात करनी है, divergence v देखना है। तो divergence v कैसे देखेंगे, divergence v की बात करते हैं। divergence v क्या है कि divergence v का मतलब क्या होता है, डेल डॉट v। अब देखिए divergence v की बात करते हैं माने डेल डॉट v की बात करेंगे। अब यहाँ पे वेक्टर नहीं लगाएंगे, यहाँ पे यहाँ पे हम लोग जो वेक्टर लगाएं इसको वेक्टर ना लगाएं क्योंकि divergence से क्वांटिटी जो मिलती है वो एक स्केलर रहती है। अच्छा, डेल डॉट we करेंगे। अब डेल क्या होता है आप जानते हैं, डेबा बाई डेबा x I plus डेबा बाई डेबा वाई जे प्लस डेबा बाई डेबा जेड के और डॉट we की वैल्यू क्या है, V one I plus V two J plus V three K, V one I plus V two J plus V three K, ठीक है, बढ़िया। तो हम लोग क्या करेंगे अब, अब देखिए हम लोग अप्लाई करेंगे इनको इन पे, तो क्या होगा, सेम का सेम वाले में जाएगा क्योंकि डॉट प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं, तो आई का आई वाले के साथ ही होगा ना कि जे के साथ। जे के साथ करेंगे तो डॉट प्रोडक्ट क्या होगा, जीरो। तो यहाँ पे इसका वाले का इसके साथ, तो डेबा बाई डेबा x of V one I dot I में वन, तो यहाँ पे क्या होगा, डेबा we one by डेबा x और I dot I one हो जाएगा, प्लस अब जे वाले का जे के साथ, तो जे वाले का जे के साथ करोगे तो वन होगा, तो क्या हो जाएगा डेबा we two by डेबा Y plus, अब देखिए के वाले का के के साथ, तो के के अलांग कंपोनेंट क्या है we three, और इधर के डॉट के करेंगे तो वन हो जाएगा, तो क्या बचेगा डेबा we three by डेबा जेड। और यही हमको प्रूफ करना था, यही थ्योरम कहता है कि अगर इस तरीके का कंपोनेंट फॉर्म में अगर दिया है कोई वेक्टर पॉइंट फंक्शन तो उसका divergence निकालते हैं तो क्या होता है कि जो आई का है उसका एक्स के अलांग हो जाता है पार्शियल डिफरेंशिएशन, जो जे का है उसका वाई के अलांग हो जाता है, और जो के का है उसका जेड के अलांग हो जाता है। तो देख रहे हो आई वाला कंपोनेंट क्या था यहाँ पे we one, तो उसका एक्स के रिस्पेक्ट में, जे वाला कंपोनेंट क्या था we to, तो उसका वाई के रिस्पेक्ट में, और के वाला कंपोनेंट क्या था we three, उसका किसके रिस्पेक्ट में, जेड के रिस्पेक्ट में। और देख रहे हो इसमें डायरेक्शन के साथ कोई क्वांटिटी नहीं आई है, आई जे के का कोफिशिएंट इसमें नहीं आया है, तो एक स्केलर क्वांटिटी यहाँ पे साफ आपको प्रूफ दिख रहा है इसका। तो यही है, ये थ्योरम कभी एग्जाम में आता नहीं है, लेकिन मैं आपको सवाल सॉल्व करने के लिए बता दिया हूं। इसी प्रकार से आप अब हम लोग एक थ्योरम देखेंगे जो किस पे आधारित रहने वाला है आपका, कर्ल पे। तो कर्ल का देखिए किस तरीके से आता है। कर्ल में हम लोग आई जे के के कोफिशिएंटों का नेचर कैसे देखते हैं, वो किसके किसके रिस्पेक्ट में कौन सा पार्शियल क्या होता है। तो देखिए देखिए तो कैसे कर्ल का आप समझते हैं थ्योरम। यो थ्योरम था ऊपर वाला, वो divergence का केस था, अब कर्ल का लेते हैं। कर्ल में क्या है, मान लो एफ ले लेते हैं हम कोई वेक्टर पॉइंट फंक्शन, तो F one I plus F two J plus F three K type का होगा, इस तरीके का होगा। अब देखिए इस तरीके का अगर है तब क्या करेंगे, तो हम इसके कर्ल एफ को प्रूफ करेंगे क्या। तो इसका अगर हम कर्ल एफ देखते हैं तो कर्ल एफ जब देखेंगे तो वो क्या होगा। अब देखिए कर्ल एफ इसका अगर हम निकालेंगे तो हमको प्रूफ में क्या आएगा इसके, देखिए आई जे के, हम लोग इसको थ्योरम ना समझते हुए प्रॉब्लम की तरह ही कर लेते हैं, इसको थ्योरम ना कहते हुए इसको प्रॉब्लम समझ लो। अगर मान लो एफ आपका इस तरीके से है, इसको थ्योरम ना कहते हुए प्रॉब्लम ही समझ लो आप, बल्कि ये प्रॉब्लम ही है, ऊपर वाला ही प्रॉब्लम है समझो, क्योंकि वो आपसे एग्जाम में आएगा नहीं, वो थ्योरम न कहते हुए उसको प्रॉब्लम करना ज्यादा बढ़िया है। तो ऐसे अगर कोई वेक्टर पॉइंट फंक्शन है F F one I plus F two J plus F three K, यहाँ पे एफ के अंदर एक्स वाई जेड का फंक्शन निहित है और ये आई जे के है, तो इसका मतलब कि इसमें डायरेक्शन भी होगा। अब देखिए हमको curl एफ अगर निकालना है, curl एफ का निकालने का मतलब क्या कहा जा रहा है, curl एफ क्या होता है भैया, आप जानते हैं कि del cross F, del cross F होता है। और डेल क्या होता है, डेबा बाई डेबा x I plus डेबा बाई डेबा Y J plus डेबा by डेबा Z K cross cross क्या एफ, एफ का कंपोनेंट क्या है, एफ क्या दिया है, F one I, F one I plus F two J plus F three K, यह दिया है। अब मैंने बताया है आपको, या आप जानते भी होंगे कि हम लोग क्रॉस प्रोडक्ट की जब भी बात करते तो हमको जरूरत किस चीज की पड़ती है, हमको जरूरत पड़ती है डिटर्मिनेंट फॉर्म की। तो हम लोग डिटर्मिनेंट के तरीके से इसको जब हल करेंगे, सॉल्व करेंगे, तो क्या मिलने वाला है अपने को, देखिए डिटर्मिनेंट पहले बनाइए, ये लिखिए आई जे के, सबके कोफिशिएंट को हम लोग लिखते हैं पहले। अब देखिए यहाँ पे पहले डेल का कंपोनेंट लिखेंगे तब एफ का कंपोनेंट लिखेंगे। तो डेल का कंपोनेंट क्या है, आई के अलांग क्या है डेबा बाई डेबा एक्स, जे के अलांग क्या है डेबा बाई डेबा वाई, और के के अलांग क्या है डेबा बाई डेबा जेड। और वैसे ही आई जे के के अलांग एफ का कंपोनेंट देखेंगे, क्योंकि क्रॉस एफ के साथ हो रहा है, तो आई के अलांग क्या है एफ वन, जे के अलांग क्या है एफ टू, और के के अलांग क्या है एफ थ्री। अब डिटर्मिनेंट जैसे सिंपल सॉल्व करते हैं आप वैसे लगाइए। यहाँ पे क्या करिए, पहले इसके एक्सपांसर करेंगे फर्स्ट रो के अनुसार, आई के अनुसार, तो इसको छोड़ेंगे, इस रो को छोड़ देंगे, इस कॉलम को छोड़ देंगे, माने ऊपर से ये कैंसिल ये कैंसिल, बचा क्या, इसका इसके में प्रोडक्ट, इसका इसके में प्रोडक्ट, तो क्या होगा डेबा वाई ऑफ डेबा डेबा Y of F three minus डेबा डेबा जेड ऑफ एफ टू, किसके अलांग किए थे, आई के अलांग। फिर क्या हो जाता है, यह आठ पोजीशन पे होता है तो वो निगेटिव होता है, जानते हैं वन टू पोजीशन है, फर्स्ट रो का सेकंड, फर्स्ट रो का सेकंड कॉलम, तो माइनस। अब इस बार इस रो को छोड़ेंगे, इस कॉलम को छोड़ देंगे, क्योंकि इसमें आ गए हैं अब, तो जिसके अनुदिश करते हैं, जिसके एलांग करते हैं उसको छोड़ देते हैं उस रो और कॉलम को, वो जहां पे आता है। तो यहाँ पे इस रो और इस कॉलम को छोड़ेंगे तो बचेगा क्या, डेबा डेबा x of F three और माइनस डेबा डेबा जेड ऑफ एफ वन।
J plus, अब के वाले में करेंगे तो इस रो और इस कॉलम को छोड़ देंगे तो बचेगा क्या, डेबा डेबा x of F two, डेबा डेबा x of F two minus डेबा डेबा y of F one k cap. तो यहां से देख रहे हैं ये कंपोनेंट आएगा आपका curl एफ करने पे इस तरीके का कुछ एक्सप्रेशन आता है, माने एफ थ्री वाले का वाई के रिस्पेक्ट में, एफ टू वाले का जेड के रिस्पेक्ट में आई कैप, देखिए उनका डिफरेंस करके, फिर एक्स वाले के रिस्पेक्ट में करेंगे एफ थ्री का, जेड वाले के रिस्पेक्ट में करेंगे एफ वन का, उनका डिफरेंस करके जे कैप, प्लस डेबा डेबा x of F two माने एफ टू वाले का करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियल, एफ वन वाले का वाई के रिस्पेक्ट में पार्शियल करके तब के कैप लेंगे उनके डिफरेंस का। तो ये इस तरीके से curl एफ और इस तरीके का अगर कंपोनेंट फॉर्म में दिया है तो हम लोग इस तरीके से निकालते हैं। और यहाँ पे देख रहे हैं कि एक वेक्टर क्वांटिटी आई है, आई जे के इनके साथ आया हुआ है, तो ये हमारा क्या कहलाया, यह कहलाया आपका एक कंपोनेंट फॉर्म में कर्ल निकालने का ये मेथड होता है। इस तरीके से हम लोग प्रॉब्लम जब सॉल्व करेंगे कि कर्ल किस तरीके से निकालते हैं, divergence किस तरीके से निकालते हैं, जो ये अभी निकाले हैं उसका कंपोनेंट फॉर्म कुछ इस तरीके से आया है, del F three by del y minus del F two by del z i minus del F three by del x minus del F one by F z j del F two by del x minus del F one by del y k. यहां पे देख रहे हैं कि आई जे के साथ में आया हुआ है इसके, तो यहां से जो curl एफ आप निकाले एक वेक्टर पॉइंट फंक्शन का, वो आपको एक वेक्टर क्वांटिटी मिली। तो ये curl एफ क्या कहलाई, एक वेक्टर क्वांटिटी आई, देख भी रहे हैं आई जे के के साथ आया है, तो this is your vector quantity, vector quantity. तो जब हम लोग क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे तो इस तरीके से हम लोग curl एफ निकालेंगे। एफ का मतलब एफ कोई वेक्टर पॉइंट फंक्शन दिया रहेगा उसका हम लोग curl एफ इसी तरीके से कंपोनेंट फॉर्म में निकालेंगे। तो चलिए थोड़ा सा कुछ एडवांस चीजें बात करते हैं जो आपके सिलेबस में तो है नहीं, लेकिन उनका कहीं ना कहीं यूज आपके क्वेश्चंस में होता है। जैसे लाप्लासियन ऑपरेटर की बात करेंगे अब हम थोड़ा सा। Laplacian operator, Laplacian operator, Laplacian operator की बात करेंगे हम लोग कि लाप्लासियन ऑपरेटर क्या होता है। लाप्लासियन ऑपरेटर को डिनोट करते हैं भैया डेल टू से, या डेल स्क्वायर बहुत लोग कहते हैं इसको, डेल टू। डेल को तो जानते हैं क्या कहते हैं, उसको कहते हैं वेक्टर डिफरेंशियल ऑपरेटर और डेल ऑपरेटर भी कहते हैं। अब डेल टू को कहते हैं लाप्लासियन ऑपरेटर। इस लाप्लासियन ऑपरेटर का बहुत जगह यूज आपके होता है, फिजिक्स में भी यूज होता है इसका, और साथ ही साथ आप जब क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे तो वहां पे आपको इसका यूज होगा। डेल टू की वैल्यू डायरेक्ट रखी जाती है। तो चलिए लाप्लासियन ऑपरेटर क्या होता है इसके विषय में हम थोड़ा सा जानते हैं। डेल टू यह होता है आपका del dot del, del dot del. अब डेल डॉट डेल का मतलब क्या हुआ, डेल की वैल्यू तो आप लोग जानते हैं ना क्या होता है, उसी का उसी में डॉट प्रोडक्ट, माने डेबा बाई डेबा x I plus डेबा by डेबा Y J plus डेबा by डेबा Z के डॉट डेबा बाई डेबा x I plus डेबा by डेबा Y J plus डेबा by डेबा Z के। अब देखिए क्या होगा, अब डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो आई का आई में होगा जब, तो I dot I की वैल्यू क्या होती है वन, जे डॉट जे की वैल्यू वन और के डॉट के की वैल्यू वन होती है। तो यहाँ पे क्या होगा, डेबा बाई डेबा एक्स डॉट, यहाँ पे डेबा बाई डेबा एक्स में आई कंपोनेंट और इसका भी आई कंपोनेंट, तो I dot I one, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा डेबा टू बाई डेबा x two plus डेबा two by डेबा Y two plus डेबा two by डेबा Z to. यह आएगा आपके लाप्लासियन ऑपरेटर डेल टू की वैल्यू आएगी आपके। This is your Laplacian operator del two. यही होता है लाप्लासियन ऑपरेटर। लाप्लासियन ऑपरेटर की वैल्यू यही होती है del two by del x two plus del two by del y two plus del two by del z two. This is your Laplacian operator del two. यह है लाप्लासियन ऑपरेटर। अब हम लोग बात क्या करने वाले हैं, इस लाप्लासियन ऑपरेटर का किसी स्केलर पॉइंट फंक्शन के साथ कैसा बिहेवियर रहता है और किसी वेक्टर पॉइंट फंक्शन के साथ क्या नेचर रहता है, उन समस्त चीजों की चर्चा करते हुए हम लोग थोड़ा सा चर्चा करेंगे लाप्लास इक्वेशन की। ठीक है, तो देखिए आगे हम लोग बात करने जा रहे हैं क्या लाप आगे हम लोग थोड़ा चर्चा करने जा रहे हैं इस लाप्लासियन ऑपरेटर के नेचर पे कि किसके साथ कैसा इसका नेचर रहा है और कैसा रहेगा। ठीक है, बहुत आसान होता है, बहुत ज्यादा कुछ कठिन नहीं है। ये सब आपके सिलेबस में है नहीं, लेकिन मैं बता दे रहा हूं कि इसका यूज होगा आपके क्वेश्चंस में। ठीक है, ये डेल टू की वैल्यू है लाप्लासियन ऑपरेटर। ठीक है, del two by del x two plus del two by del y two plus del two by del z two. ठीक है, अब थोड़ा सा बात करते हैं, अगर हम लोग एफ एक्स वाई जेड को एक स्केलर पॉइंट फंक्शन लेते हैं, एफ एक्स वाई जेड कोई हमारा स्केलर पॉइंट फंक्शन है, तो इस स्केलर पॉइंट फंक्शन के साथ यह जो लाप्लासियन ऑपरेटर है ये किस तरीके से बिहेव करता है, अर्थात डेल टू एफ की बगैर बात करें हम लोग तो डेल टू एफ क्या हो जाएगा भैया, डेल टू, पहले डेल टू की वैल्यू क्या आती है, del two by del x two plus del two by del y two plus del two by del z two.
और उस पर हम क्या अप्लाई करना चाह रहे हैं, एफ को। तो एफ क्या है भैया, वो एक्स वाई जेड का फंक्शन है, स्केलर पॉइंट फंक्शन है एक्स वाई जेड का। तो यहाँ पे क्या करेंगे कि इसमें कहीं ना कहीं इस एफ में एक्स वाई जेड निहित है, वो अपने अंदर समाहित किए हुए हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, ये एफ इन तीनों पे डिस्ट्रीब्यूट होगा, तीनों के साथ ये स्प्रेड होगा। तो क्या होगा, ये होगा आपका del two F by del x two plus del two F by del y two, क्योंकि इसमें एक्स वाई जेड तीनों के कंपोनेंट रहेंगे, एक्स वाई जेड के फॉर्म का है ना वो। तो यहाँ पे एक्स के रिस्पेक्ट में भी पार्शियल होगा, वाई के रिस्पेक्ट में भी पार्शियल होगा, जेड के रिस्पेक्ट में भी पार्शियल होगा, लेकिन कितने टाइम्स, डेल टू माने टू टाइम्स पार्शियल डिफरेंशिएशन। तो del two F by del z two, ये हमारा आया क्या, ये आया डेल टू एफ या डेल स्क्वायर एफ भी बहुत लोग कहते हैं इसको। तो यहाँ पे देख रहा है एफ को हमने क्या लेके चला है, हम लोग एफ को क्या माने थे, एफ को माने थे कि स्केलर पॉइंट फंक्शन, और जब उस पर हमने लाप्लासियन ऑपरेटर अप्लाई किया तो हमें क्या मिला रिजल्ट, वो आई जे के से उसमें इंक्लूड नहीं था, आई जे के से इंडिपेंडेंट था, उस पर डिपेंडेंट नहीं रहा। तब ये जो मिला मुझे डेल स्क्वायर एफ की वैल्यू जो मिली वो एक स्केलर क्वांटिटी मिलती है। तो this is your scalar, this is your scalar, माने ये स्केलर चीज मिली मुझे। अब जरा सा एक चीज और देखिए, अगर हम इसको वेक्टर मान के चलते हैं तब ये क्या होगा, हमको देखने की बात ये है। तो अब हम एफ एक्स वाई जेड को यहीं पे देखिए, थोड़ा सा मैं करता हूं, ये सेकंड पॉइंट अब बनाइए आप इसको। अब मैं इसको स्केलर ना मानते हुए अब इसको मैं क्या मानूंगा, अब मैं इसको मानने वाला हूं वेक्टर। अब मैं मानने वाला हूं क्या, वेक्टर इसको। अब ये वेक्टर की तरह बिहेव करने वाला है। स्केलर रहता तो केवल उसमें वैल्यू रहती, आई जे के उसमें रहता नहीं। वेक्टर है तो यहाँ पे क्या है, पॉइंट भी है, वेक्टर का नेचर, अर्थात आई जे के अब आ गए हैं। अब क्या होगा, आई जे के आ गए हैं, तब देखिए यहां पे जब भी चीजें रहेंगी एफ अब वेक्टर की तरह बिहेव कर रहा है, एफ सेम ऐसे ही डिस्ट्रीब्यूट होगा, लेकिन अब जो क्वांटिटी आएगी वो आपकी स्केलर नहीं रहेगी। अब जो इस क्वांटिटी आई वो स्केलर नहीं रहने वाली है, डेल टू एफ अब स्केलर नहीं रहने वाला। क्यों? क्योंकि एफ के अंदर अब खुद आई जे के आ गया है, वो वेक्टर पॉइंट फंक्शन, अर्थात उसके अंदर वेक्टर फंक्शन की तो प्रॉपर्टी है ही, अब वेक्टर है उसके अंदर, तो ये जब ऑपरेट होगा तो ये कहीं ना कहीं इसमें आई जे के कंपोनेंट आएंगे ही आएंगे इस डेल टू एफ में। तो जब आई जे के कंपोनेंट आ गए, उसकी मैग्नीट्यूड भी आ गई, तो ये बिहेव कैसे करने लगा है, जब वेक्टर की तरह ट्रीट होगा। तो ये अब क्वांटिटी जो आई वो स्केलर जो पहले देखा गया, अब वो क्या आ रही है, वेक्टर आ रही है। लेकिन यह वेक्टर कब आया, जब हमने इस एफ को वेक्टर लेके चले, जब इस एफ को हमने वेक्टर पॉइंट फंक्शन का नाम दिया, तब यह जो डेल टू एफ है यह वेक्टर आया।
तब इसका मतलब यह वेक्टर नेचर अब शो करने लगा। ठीक है, यहाँ पे आप देखेंगे तो आई जे के के कंपोनेंट भी आएंगे। ठीक है, वेक्टर क्वांटिटी आ गई। अब थोड़ा सा बात करेंगे हम लोग लाप्लास इक्वेशन की। अब थोड़ा सा चर्चा करेंगे हम लोग लाप्लास इक्वेशन की। लाप्लास इक्वेशन जो है आपका बड़ा जगह यूज होता है, बहुत सारे चीजों में यूज होता है। बेसिकली इसका फिजिक्स में बहुत बड़ा यूज है, लाप्लास इक्वेशन का फिजिक्स में ही बहुत बड़ा यूज है। ठीक है, अब देखिए थोड़ा सा हम लोग चर्चा करते हैं क्या लाप्लास इक्वेशन की। लाप्लास इक्वेशन, लाप्लास इक्वेशन देखिए लाप्लास इक्वेशन जो होता है, लाप्लास इक्वेशन का फिजिक्स में भी यूज होता है। आप मैथमेटिकल फिजिक्स पढ़ते हैं तो उसमें लाप्लास इक्वेशन हम लोग समझते हैं लाप्लास इक्वेशन क्या है, और विभिन्न कोऑर्डिनेट सिस्टमों में लाप्लास इक्वेशन को निकालना सीखते हैं। जैसे आप लोग फिजिक्स में पढ़े होंगे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में पढ़ते हैं, प्लेन पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम में पढ़ते हैं, स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम में पढ़ते हैं, सिलेंड्रिकल पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम में पढ़ते हैं। विभिन्न जो है कोऑर्डिनेट सिस्टमों में हम लोग निकालना सीखते हैं लाप्लास इक्वेशन। लाप्लास इक्वेशन तो है एक ही, बस अलग अलग कोऑर्डिनेट सिस्टमों में हम लोग लाप्लासियन ऑपरेटर को अलग अलग लेते हैं, अर्थात डेल टू की वैल्यू अलग अलग वहां पे होती है और उसके हिसाब से हम लोग इक्वेशन देते हैं। तो आप लोग पढ़े भी होंगे फिजिक्स में या पढ़ेंगे आने वाले समय में, तो यहाँ पे हम थोड़ा सा चीजें वही रहेंगे, लेकिन हम यहाँ पे थोड़ा मैथमेटिकल अप्रोच में उसको समझेंगे। आपके सिलेबस में ये है नहीं, लेकिन मैं बता दे रहा हूं, आगे काम देगा आपको। अब देखिए लाप्लास इक्वेशन होता क्या है कि del two F is equal to zero, this is your Laplace equation. अगर डेल टू एफ करने पे किसी फंक्शन का वह हमें रिजल्ट जीरो दे रहा है, तो यह इक्वेशन जो बनी इसका नाम पड़ा था लाप्लास इक्वेशन। इसको लाप्लास इक्वेशन कहा गया कि del two F is equal to zero. Del two को आप समझते हैं, अभी मैंने बताया डेल टू क्या है, लाप्लासियन ऑपरेटर। अगर यह किसी फंक्शन पे एक्ट करे, या अगर कोई फंक्शन है और उस पे एक्ट करे और वह मुझे रिजल्ट क्या दे दे, जीरो दे दे, तो यह कहलाया हमारा लाप्लासियन, ये आपका कहलाया लाप्लास इक्वेशन। अब जिस फंक्शन के लिए जिस फंक्शन के लिए आपका डेल टू एफ करने पे जीरो आता है वह फंक्शन कहलाता है हार्मोनिक फंक्शन। अर्थात इस फंक्शन एफ के लिए आपका आया है अगर del two F is equal to zero, तो इस एफ को कहते हैं हार्मोनिक फंक्शन।
Harmonic function, harmonic function कहने का मतलब यह है कि जो फंक्शन लाप्लास इक्वेशन को सेटिस्फाई करे वह फंक्शन, लाप्लास इक्वेशन यही है, इस इस फॉर्म को जो सेटिस्फाई कर दे, इसको जो सेटिस्फाई कर दे इस इक्वेशन को, वह फंक्शन कहलाता है आपका हार्मोनिक फंक्शन। अभी जब जाएंगे आप पढ़ेंगे आगे कॉम्प्लेक्स एनालिसिस पढ़ेंगे तो वहां पे आपका हार्मोनिक फंक्शन का कंसेप्ट आता है, लाप्लास इक्वेशन का कंसेप्ट आता है। तो हार्मोनिक फंक्शन, हार्मोनिक कंजुगेट पढ़ेंगे, कुशी रिमान इक्वेशन पढ़ेंगे, C R equation, analytic function कब एनालिटिक होता है, कब कहां क्या होता है, इन समस्त चीजों पे वहां पे चर्चाएं होती हैं। तो वहां पे एक जगह आता है हार्मोनिक कंजुगेट की बात की जाती है। हार्मोनिक कंजुगेट की बात करेंगे तो वहीं पे आपको हार्मोनिक फंक्शन का कंसेप्ट आएगा कि जो लाप्लास इक्वेशन सेटिस्फाई करता है फंक्शन वो कहलाता है आपका हार्मोनिक फंक्शन। वहां पे इस तरीके से लाप्लास इक्वेशन रहता है, वहां पे रहता है del two u by del x two plus del two u by del y two equal to zero, इस टाइप का रहता है। तो वो लाप्लास इक्वेशन को जो सेटिस्फाई करता है वो हार्मोनिक फंक्शन कहलाता है। चाहे यहाँ पे आप बात करेंगे चाहे आप कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में बात करेंगे, वही चीजें रहती हैं, उसी को हार्मोनिक फंक्शन कहते हैं। तो ये आपका बेसिक जो आपके एग्जाम में ये सब चीजें पूछी नहीं जाती कभी, इसका यूज क्वेश्चंस में आप जब इसके बाद का लेक्चर जो आएगा इसमें हम लोग बात करेंगे divergence और curl के क्वेश्चंस की, तो उसमें कहीं आपको ये सब चीजें यूज लिखेंगी, कहीं डेल टू आपका नाम दिखेगा, डेल टू कहीं हम लोग उसका curl की बात करेंगे, कहीं divergence की बात करेंगे, तो वो समस्त चीजें आपको देखने को मिलेंगी। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और इससे पहले का लेक्चर जो भी आप लोगों ने अभी तक ग्रेडियंट का लेक्चर अगर नहीं देखे हैं तो ग्रेडियंट देखें, उसके क्वेश्चंस भी बताए गए हैं कि किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, वो समस्त चीजों को देखने के तत्पश्चात ही इसे देखें, तभी आपको अच्छी तरीके से समझ में आने वाला है, अन्यथा फिर आप लोग परेशान होंगे, डिमोटिवेट होंगे। तो पहले उन लेक्चरों को देखिए, उसके बाद इस लेक्चर को देखिए, तभी आगे कंटिन्यू आप रहेंगे, उस तरीके से आप लोगों को वीडियोज मिलते रहेंगे। तो जो बच्चे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब न किए हो वह पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन का बटन जरूर क्लिक कर दें, जिससे कि जो भी अपडेट हम लोग दें वो सर्वप्रथम आपके पास पहुंच सके। तो अपने मित्रों के साथ अधिक से अधिक इन वीडियोज को शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कोई भी अगर परेशानी हो तो उसको जरूर हमसे बतावें, जिससे कि हम लोग आपकी सहायता कर सके। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ divergence और curl के। तब तक के लिए धन्यवाद। ऐसे ही अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें।